Down comer pipes के बारे में। ये है steam drum, ये है water wall panel का टॉप ring header, ये है water wall panel, ये है बेड कॉइल का आउटलेट header, ये होता है बेड कॉइल का inlet header, ये है water wall bottom ring header. तो down comer pipes जो कनेक्ट होता है steam drum और water wall panel का जो बॉटम ring header से फ्रंट, रियर और लेफ्ट राइट साइड में। ठीक, वाटर जो boiler फीड पंप के द्वारा आता है वो सबसे पहले economiser के थ्रू steam drum में इंटर करता है। अब steam drum से जो वाटर स्टोर रहता है, steam drum में जो वाटर स्टोर रहता है वो उसे आगे स्टीम बनाने के लिए boiler के जो tubes है उसमें उसे गर्म किया जाता है। तो डाउन कमर जो पाइप है वो आगे उस वाटर को हीटिंग के लिए boiler drum से boiler के ट्यूब में वो सप्लाई करता है, सप्लाई करने में वो मदद करता है। ठीक है, ये जो down comer pipe है ये किसी भी तरह का जो फर्नेस से हीट को ऑब्जर्व नहीं करता, क्योंकि ये down comer pipes जो होता है वो boiler केसिंग के बाहर ये रहता है। क्यों फर्नेस के बाहर down comer pipe को लगाते हैं? क्योंकि नेचुरली जो boiler का डिज़ाइन होता है वो नेचुरल सर्कुलेशन होता है। तो जब वाटर और स्टीम का वाटर वॉल boiler tubes में जब ऊपर की तरफ वाटर वॉल ट्यूब में जब ऊपर की तरफ मूव करता है जाता है तो वाटर वॉल में स्टीम और वाटर दोनों के बीच की डेंसिटी जो होती है वो डिफरेंस होता है, जिसके कारण से कोल्ड वाटर जो down comer pipe से कोल्ड वाटर जो down comer pipe से आ रही है और वो इंटर करता है वाटर वॉल tubes में और नेचुरल सर्कुलेशन जो है वो क्रिएट करता है। यही कारण कि down comer pipe में फर्नेस के बाहर इसे लगाया जाता है। इसका जो मटेरियल कंस्ट्रक्शन होता है कार्बन स्टील।